हाय, मेरा नाम है श्रेयांश और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ FlutterFlow के एक नए वीडियो में, जहाँ पे हम लोग custom code को समझेंगे किस तरह से काम करते हैं इसमें और क्या होता है आपका आर्ग्यूमेंट, देन रिटर्न वैल्यू क्या होती है, ओपन एआई का जो कोडेक्स प्लेटफॉर्म है उसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपना कस्टम फंक्शन बनाने के लिए, कस्टम विजिट बनाने के लिए या कस्टम एक्शन बनाने के लिए। अभी एक जल्द ही नया अपडेट आया है जहाँ पे हमारा आप देख पा रहे हो ये मेन डॉट डार्ट फाइल है, तो इसको मैं आपको दूसरी वीडियो में बताऊंगा और एक वीडियो में बनाऊंगा जहाँ पे मैं फ्लटर को समझाऊंगा, फ्लटर कैसे काम करता है, फ्लटर क्या होता है, ये सारी चीज़ें। अभी के लिए आप सिर्फ custom code देखो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि प्लीज़ वेबिनार जो हो रहा है हमारा 15 को, उसे रजिस्टर कर लेना। रजिस्टर करने के बाद एक चीज़ और है कि अगर मेरा 1000 सब्सक्राइबर हो जाता है तो हम लोग एक live Q and A session रखेंगे जहाँ पे आप ज्वाइन करके यूट्यूब पे अपना क्वेश्चन पूछना, तो सारे क्वेश्चन के आंसर देंगे हम लोग। ठीक है, चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले देखो कैसे बनाते हैं, आपको पता ही होगा अगर आपने कभी इसको इस्तेमाल किया है तो। देखो कस्टम कोड्स में आप जब मैं एक बार इसको अगर कैंसिल कर देता हूँ, यहाँ से कैंसिल करूँ और यहाँ से मैं ऐड करता हूँ कस्टम फंक्शन पे, ऐसे कस्टम फंक्शन पे अगर ऐड करते हैं, शायद ये बग है थोड़ा सा, मैं इसको एक बार रिफ़्रेश कर लेता हूँ यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे आते हैं, यहाँ से कस्टम फंक्शन ऐड करते हैं हम लोग और यहाँ पे हमें फंक्शन का नाम लिखना है। जैसे मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ सम ऑफ टू नंबर। ठीक है, ये हो गया हमारा सम ऑफ टू नंबर। ये हो गया आपके फंक्शन का नाम जो आपको यहाँ मिल जाएगा। अगर इसको थोड़ा सा इंक्रीज साइज नहीं हो पाएगी मुझे लगता है। हाँ देखो आपको ये नाम आपका मिल गया, ये कस्टम आप जो फंक्शन का नाम लिखोगे। और डार्ट में फंक्शन कुछ इसी तरह से बनता है, जैसे मैं अगर इसको हटा दूं, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ स्ट्रिंग, देन देखो ये डायनेमिक ले लेगा। आपको मैं कोडिंग सिखाया नहीं हूँ, आप कोडिंग जानते नहीं हो तो आप समझ नहीं पाओगे। अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही देखो, मैं अगले वीडियोज़ में कोडिंग भी बता दूंगा किस तरह से डार्ट काम करता है, किस तरह से फ्लटर काम करता है, जिससे आपको समझना आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल देख लो स्ट्रिंग है, देन ये आपका फंक्शन का नाम है। ये स्ट्रिंग क्यों दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने रिटर्न वैल्यू दी है स्ट्रिंग में। इसको मैं पूरी तरह से बना के समझाता हूँ किस तरह से ये काम करता है और इसका मतलब क्या-क्या होता है। तो वीडियो में बने रहो आप, जस्ट एक सेकेंड।
लिख के बताता हूँ आप लोगों को इसको। देखो पहले आर्गूमेंट में नहीं आके पहले स्ट्रिंग पे आते हैं, क्योंकि वही हमारा दिया हुआ था वहाँ पे। देखो फंक्शन कुछ इस तरह से लिखा था हमारा, स्ट्रिंग, देन ये लगा हुआ था, अगर आप ध्यान दे रहे हो यहाँ पे तो मैं फिर से देख लेता हूँ। हाँ, ये क्वेश्चन मार्क लगा है, इसका भी एक रूल है कि क्वेश्चन मार्क क्यों लगा है यहाँ पे, एक वजह होती है, रूल नहीं, उसको वजह कहते हैं, ठीक है। सम ऑफ टू नंबर लिखते हैं यहाँ पे। थोड़ा सा मैं अगर कलर चेंज कर दूँ इसका, एक मिनट मैं कलर चेंज करके करता हूँ, sum of two number, then यहाँ पे था ऐसे, उसके बाद ये कर्ली ब्रेसेस था, कुछ अच्छा बन नहीं रहा, हाँ ये हो गया, ऐसे था, ठीक है। तो इसमें क्या है कि जो हमारे पास ये चीज़ थी, ये हमारी हो गई क्या, फंक्शन का नाम, फंक्शन नेम हो गया ये। और ये जो चीज़ है आपकी, मैं अगर इसका कलर चेंज कर दूं, मैं इसका कलर चेंज करके ये कुछ और कलर कर देता हूँ, ओके ये दिखेगा, हाँ नहीं ये तो सेम लग रहा है, ठीक है। इससे देखो आप, ये जो था ये है आपका रिटर्न, रिटर्न, देन बीच में आपका ये चीज़ दिखेगा आपको, ये, ये है आपका क्वेश्चन मार्क का साइन, ये होता है नल, नलेबल कहते हैं इसको, ठीक। इतनी चीज़ें पहले आप समझो, उसके बाद बताता हूँ आपको आगे। देखो पहला हमको समझना है रिटर्न। रिटर्न क्या होता है? देखो जब भी हम लोग कोई फंक्शन बनाते हैं या तो कोई काम करते हैं तो कुछ रिटर्न मिलता है हमें उस चीज़ का। अभी देखो, अभी कोड सब कुछ भूल जाओ, कोड आप ऐसे समझो मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ कोड, ठीक है, अभी सब कुछ भूल जाओ। ऐसे समझो आप किसी होटल में गए हो, वही रेस्टोरेंट वाला मैं फिर से एग्जांपल ले रहा हूँ, होटल या रेस्टोरेंट। मान लो ये रेस्टोरेंट ए है, आप रेस्टोरेंट ए में गए हो, ठीक। आपके पास एक वेटर आया, वेटर का मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ, वेटर आया जिसका नाम था, हम्म, क्या नाम दूँ इसको, मान लो इसका नाम है राहुल। ये आपके पास आया और ये आने के बाद आपसे पूछता है कि आप खाने में क्या लोगे, ठीक। आपने ये बताया, ये बताया, दो चीज़ तीन चीज़ आपने बताया, जैसे हाँ, मान लो बर्गर हो गया, पिज्ज़ा हो गया या और कॉफ़ी हो गई। वैसे ये तो कॉम्बिनेशन बहुत गलत जा रहा है, बट कोई बात नहीं। बर्गर पिज्ज़ा कॉफ़ी हो गई, ठीक। ये आपके पास आया, इसने पूछा, आपने इतना चीज़ बताया इसको। फिर ये राहुल जो था वो गया जो आपका जो फूड डिपार्टमेंट होता है उनके पास। अब यहाँ पे अगर मान लो कोई पर्सन है जिसका नाम राम है, ठीक, इसको इसने दिया कि इतनी चीज़ तुम्हें बना के देनी है, ठीक। अब जब ऑर्डर प्रिपेयर हो गया, मान लो दस मिनट बाद ये ऑर्डर सारे जो आपने दिए थे ये वाले ऑर्डर प्रिपेयर हो गए, तो फिर आपको ये चीज़ रिटर्न करेगा। ये जाएगा राम के पास, मतलब खाना तो पैक होकर राम पे, राम के पास जाएगा, राम से जाएगा फिर ये, मैं इसको, हम्म, ये देखो आप, ये खाना बन गया तो फिर गया राम के पास और राम ने रिटर्न किया राहुल को, राहुल ने फिर आपको रिटर्न कर दिया ये चीज़ बना बनाया हुआ। तो यही सारे, यही चीज़ होती है फंक्शन। फंक्शन भी यही करता है कि वो कुछ ना कुछ तो रिटर्न करेगा ही करेगा, समझे। तो ये होता है फंक्शन में रिटर्न का मतलब कि अगर वो कुछ वैल्यू रिटर्न करता है तो हम लोग यहाँ पे लगा, लगाते हैं रिटर्न। और स्ट्रिंग ही क्यों लगाते हैं, मतलब स्ट्रिंग ही नहीं लगाते हैं, बहुत सारी चीज़ लगा सकते हैं हम लोग, जैसे डॉक्यूमेंट रिटर्न कर रहा है या तो डॉक्यूमेंट रेफरेंस रिटर्न कर रहा है, इंटीजर रिटर्न कर रहा है, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं यहाँ पे। तो आप, मुझे लग रहा है क्लियर है कि आप लोगों को रिटर्न समझ में आ गया है। अगर अभी नहीं समझ में आया तो एक ऐसे समझो, जब भी हम लोग कोई फंक्शन क्रिएट करते हैं तो इसकी कुछ वैल्यू आती है और उसी वैल्यू को अगर हमें कहीं शो कराना है, शो कराना है तो हमें मतलब तो हमें रिटर्न करना पड़ेगा उसे इस फंक्शन के नाम पे। मान लो हमने एक फंक्शन बनाया जहाँ a plus b is equal to twenty आ रहा है, मतलब a की वैल्यू आपकी टेन है, b की वैल्यू भी टेन है और c को हम लोग कर देते हैं a plus B, तो c की वैल्यू आपकी आ गई ट्वेंटी। अब हमें इसी ट्वेंटी की वैल्यू को हमें मान लो प्रोग्राम कोई a है इसमें शो कराना है, तो हम लोग क्या करेंगे, रिटर्न करेंगे इसको। जो हमारा फंक्शन होगा, मान लो सम हमने फंक्शन बनाया है तो इसमें इसको रिटर्न कराएंगे और इस चीज़ को अगर हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं सम, देन हम हमारी जो वैल्यू यहाँ पे आएगी, इस वाले जो फंक्शन की वैल्यू आएगी, मतलब ये वाले जो क्या कहेंगे इसको, फंक्शन ही समझो आप, इस वाले जो फंक्शन की वैल्यू आएगी वो होगा ट्वेंटी, ठीक। तो इस तरह से रिटर्न काम करता है। रिटर्न में आपको बहुत सारी चीज़ें मिल सकती हैं, जैसे कि सम में आप, सॉरी, जैसे हम लोग ने यहाँ पे सम किया है तो इसमें हमारा डबल आ सकता है, इंटीजर आ सकता है, ठीक है, स्ट्रिंग भी ले सकते हैं। अगर आपको नंबर को कन्वर्ट करना है स्ट्रिंग में तो आप स्ट्रिंग भी ले सकते हो। तो इसमें हमारी क्या-क्या आ सकते हैं, जैसे आपको FlutterFlow में मिल जाएगा। पहला तो आ जाएगा आपका स्ट्रिंग, ये आपकी स्ट्रिंग रिटर्न करेगा जिस जो अंडर इसमें होगा, ठीक है, इसके अंदर जो भी होगा। सेकंड आता है आपका, मैं देख लेता हूँ यहाँ से एक बार चेक कर लेता हूँ क्या क्या रिटर्न कर रहा है। इंटीजर रिटर्न कर रहा है, डबल रिटर्न करता है, बूलियन रिटर्न कर रहा है, इमेज पाथ है, वीडियो पाथ है, कार है, कलर है, बहुत सारी चीज़ें आपका यहाँ पे वो रिटर्न कर रहा है, ठीक। जैसे ही आप यहाँ पे चेंज करोगे, देखो वीडियो पाथ एक्चुअली वो स्ट्रिंग में ही रहता है। जैसे आपने डॉक्यूमेंट रेफरेंस किया था, ये देखो आपको डॉक्यूमेंट रेफरेंस रिटर्न करेगा ये। और जैसे आपने यहाँ पे अगर कोई डॉक्यूमेंट रेफरेंस आपके पास होगा, अगर इसको आपने क्लिक कर दिया तो आपको ये यहाँ पे नाम दिखा देगा। या तो मैं एक काम करता हूँ, किसी जो हम लोग प्रोजेक्ट बना रहे थे अपना होम सर्विस का, उसमें चल के देखते हैं। या तो मैं एक काम करता हूँ, नहीं नहीं नहीं, उसमें तो ऑलरेडी बना हुआ है तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसमें देखता हूँ, कस्टम फंक्शन में आते हैं, यहाँ से मैं अगर ऐड करता हूँ फंक्शन, चलो सम ऑफ टू नंबर लिखता हूँ, सम ऑफ टू नंबर। अगर मैं यहाँ से डॉक्यूमेंट रेफरेंस पास करता हूँ तो ट्रांसक्राइब डॉक्स लिखते हैं, ठीक, ये आपका डॉक्यूमेंट रेफरेंस हो गया। और डॉक्यूमेंट टाइप क्या था आपका, ट्रांस मतलब जो आपने डॉक्यूमेंट चूज़ किया वो। अगर आप इसको हटा दोगे तो ये हट जाएगा। अब इसको समझते हैं क्या होता है ये। अभी तक तो आपको रिटर्न समझ में आ गया कि कुछ भी फंक्शन जब हम लोग क्रिएट करते हैं तो वो रिटर्न करता है हमें कुछ, ठीक है। चलो अब नलेबल को देखते हैं, इसको देखते हैं ये क्या चीज़ है। तो इसको मैं यहाँ पे लेके आता हूँ। कलर आपको दिख रहा है ना आपको, कि एक काम करता हूँ, इसका जो कलर है थोड़ा सा और डार्क करता हूँ मैं। ये देखो आप, शायद ये देखिए आपको, हाँ चलो इसको मैं करता हूँ नलेबल, मतलब क्वेश्चन मार्क का साइन है, अच्छा सा बनाता हूँ ये है। इसका मतलब होता है कि जो आपकी वैल्यू रिटर्न हो रही है, मतलब मान लो स्ट्रिंग रिटर्न हो रही है और इसमें कुछ नहीं लिखा हुआ है, ये एम्प्टी है पूरी तरह से, इसमें कुछ भी नहीं है, तब ये लगाते हैं हम लोग। इसका मतलब होता है कि वैल्यू हमें नल रिटर्न हो रही है, मतलब उसके अंदर कुछ भी नहीं है, ठीक, समझिए आप। चलो एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। मान लो हमने कोई फंक्शन बनाया, जैसे मैं फिर से वही एग्जांपल लेता हूँ, a is equal to ten, b is equal to ten और सी इज इक्वल टू हो जाएगा ए प्लस बी और सी इज इक्वल टू फिर से हो जाएगा आपका ट्वेंटी। मान लो ये ट्वेंटी ना रिटर्न कर रहा है, ठीक है, रिटर्न ही नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे हम लोग इसकी वैल्यू दे सकते हैं नल, ठीक। बट ये ऐसा पॉसिबल है नहीं इसमें, क्योंकि कुछ ना कुछ तो वैल्यू रिटर्न करेगा ही ये। अगर ये रिटर्न नहीं करेगा तो इसका वैल्यू नल होगा और हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। कभी-कभी केसेस क्या होते हैं कि मान लो हमारा जो डॉक्यूमेंट रेफरेंस है, जैसे मान लो हमारे पास डॉक्यूमेंट ए है और हमने उसको रेफरेंस बनाया है बी में, ठीक है, बट वो जो हमारा कलेक्शन होता है उसमें ये अपडेट नहीं हुआ है जो ए का रेफरेंस हमने बी में बनाया है, तो हमें रिटर्न करेगा नल।
तो उसी के लिए ये चीज़ होता है। आप बेसिकली ऐसे समझो, देखो सब कुछ ऐसे समझो कि अगर कुछ भी वैल्यू रिटर्न नहीं हो रही है तो वो नल पास करता है, ठीक है। चलो अब आते हैं हम लोग इसमें, फंक्शन का नाम तो आप समझ गए हो, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है, हो गया आपका, ठीक। अभी देखो इसके अंदर जो होता है वो होता है आपका आर्ग्यूमेंट। दिखाता हूँ पहले मैं आपको, उसके बाद इसको समझाता हूँ। आपको यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक। ऐड आर्ग्यूमेंट करते हैं। मान लो हम लिख रहे हैं ए, ए लिखते हैं, मान लो या तो फर्स्ट नंबर लिखते हैं, फर्स्ट नंबर, ठीक है। अब मैं इसको समझाता हूँ क्या होता है ये, और एक मैं और आर्गुमेंट लिख देता हूँ जो है आपका सेकंड नंबर, ठीक है। ये आपको हम इसको हम कर देते हैं इंटीजर, इसको भी कर देता हूँ मैं इंटीजर। ये नलेबल है, ये भी नलेबल है। ऐसा क्यों है, मैं इसको मैं करके दिखाता हूँ। हम लोग इसी चीज़ को फिर से बढ़ा देते हैं। मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ ये, यहाँ से मैं करता हूँ, एक मिनट, शायद आप लोग कंफ्यूज हो जाओ। यहाँ पे मैं डॉक्यूमेंट रेफरेंस लिया हूँ ना ये वाला, नहीं डॉक्यूमेंट रेफरेंस करना है हमें, लेना है यहाँ पे इंटीजर, ठीक है। ओके, मैं फिर से इसको दिखा देता हूँ आपको, नहीं तो आप कंफ्यूज मत होना, हम लोग वहाँ पे इंटीजर ही ले रहे हैं। इंटीजर को I N T लिखते हैं जब भी हम लोग डार्ट में लिखते हैं। डार्ट क्या है? डार्ट आपका एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और जो फ्लटर है वो एक फ्रेमवर्क है, ठीक। मैं इसको आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, मतलब अगली वीडियो में नहीं हो सकता है कि फ्यूचर में वीडियो बनाऊं अगर आप लोग चाह रहे हो तो, क्योंकि एक बार अगर फ्लटर का आप कॉन्सेप्ट समझ लोगे तो बहुत ही अच्छी तरह से आप ऐप बना सकते हो प्रॉपर। चलो मैं पहले इसको समझा देता हूँ। हम लोगों ने लिखा था, जो हमारा कोड वहाँ पे था वो था I N T sum of two number, उसके बाद ऐसा लगा हुआ था, ये ऐसा था, ऐसा था, उसमें लिखा था I N T रहा होगा ये। एक मिनट मैं इसको थोड़ा सा अच्छा कर दे रहा हूँ। यहाँ पे ऐसा रहा होगा I N T, I N T ये, then first number, first number कर देता हूँ, मान लो ऐसे लिखा हुआ है I N T second number, ठीक, ये हो गया आपका। उसके बाद ये ब्रैकेट बंद था, देन यहाँ पे ऐसे था और ये ऐसे था, ठीक है। अब देखो इसका मतलब क्या है, ये होता है हमारा आर्ग्यूमेंट।
ये चीज़ जो है हमारा वो आर्ग्यूमेंट होता है, मतलब हम लोग क्या दे रहे हैं फंक्शन को। आर्ग्यूमेंट में ऐसे समझो कि हम लोग क्या पास कर रहे हैं। जैसे आपको मैंने बताया ना वो होटल वाली, जो रेस्टोरेंट वाली बात थी कि वेटर हमारे पास आया, हमसे ऑर्डर लिया। चलो बहुत अच्छा समझ में आ जाएगा अभी आप लोगों को। जैसे मैं फिर से वही बनाता हूँ, ये है वेटर जिसका नाम क्या था भूल गया, हाँ राहुल नाम था इसका, ठीक। ये हैं हम, ये गंदा सा बन गया, ये हम हैं, और ये क्या था, अभी इनको रहने देते हैं, ये इन, जो उनका नाम राम था तो इनको अभी साइड में ही रखते हैं, ठीक है। देखो हमने क्या किया, राहुल को, राहुल को बोला कि हमारे लिए तीन चीज़ें लेके आओ। पहला बर्गर, दूसरा था पिज्ज़ा और तीसरा था कॉफ़ी। ये तीनों चीज़। अब राहुल की कैसा क्या बिहेव करेगा कि इसे ऑर्डर लेके आना है, ठीक है। तो कुछ भी मान लो, हम लोग जैसे यहाँ पे स्ट्रिंग ले लेते हैं, ठीक, ऐसे ही कर लेते हैं, और माई ऑर्डर, माई ऑर्डर करते हैं। अब इसके अंदर जो पास करेंगे वो होगा हमारा क्या, ऑर्डर का नाम। जैसे हो गया आपका बर्गर, पिज्ज़ा, कॉफ़ी, ये हो गया। और ये चीज़ जो जाएगा फंक्शन जाएगा अब राम के पास, तो उसको ये पता चल जाएगा अच्छा हाँ इनके पास तीन ऑर्डर थे क्योंकि हमने ये आर्गुमेंट हमने इनको दिया है। कनेक्ट कर पा रहे हो ना आप लोग, कैसे मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे देखो मैंने ये ऑर्डर दिया, ये ऑर्डर एज एन आर्गुमेंट गया किसके लिए, राहुल के लिए। राहुल ने क्या समझा कि ये ऑर्डर है तो इसने आर्गुमेंट ले लिया इस चीज़ को। अब यही जो पूरा फंक्शन था ये इसने दे दिया राम को कि भाई देख ये ऑर्डर है, इसको जाके बनवा के लेके आ, ठीक। तो आर्गुमेंट इस तरह से समझो आप कि मतलब आप कुछ पास करते हो फंक्शन को, ठीक है। और जब मैं एक बार इसको इरेज कर दे रहा हूँ, मतलब आप कुछ पास कर रहे हो फंक्शन को, ठीक। हो गया इरेज, तो फिर से मैं दिखाता हूँ, समझे आप लोग ना? समझ नहीं आ रहा तो कमेंट कर देना। तो आप यहाँ पे आर्गुमेंट पास कर रहे हो, ठीक।
और इसमें भी वही चीज़ है, जैसे यहाँ पे आई एन टी लिखा हुआ है, आई एन टी का मतलब होगा आपका ये इंटीजर है, और ये भी आई एन टी का मतलब सेम है, इंटीजर है। इसका मतलब होगा कि ये नल एबल है या नहीं है। नल एबल अगर इसको बंद कर देते हो तो इसमें जो वैल्यू रहना कंपलसरी है। अगर इसकी वैल्यू एम्प्टी रही तो आपका जो कोड एग्जीक्यूट होगा वो नल एग्जीक्यूट होगा, ठीक। तो इसमें वैल्यू रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर आप इसको नलेबल ऑन करके नहीं रखे हो तो हमेशा ध्यान रखना इस चीज़ को ऑन करके रखना। अगर आपको कुछ ऐसा फंक्शन बनाना है जहाँ पे आप कुछ वैल्यू पास करना चाहते हो और वो बिना पास किए आगे का फंक्शन काम नहीं करेगा तभी। अब ये क्या करेगा कि हमको देखो दो नंबर का सम चाहिए था, तो सिंपल एक कोड यही लिख देगा कि फर्स्ट नंबर क्या है आपका, फर्स्ट नंबर ऐसे कर देगा, सेकंड नंबर ऐसे कर देगा, एक मान लो सेकंड नंबर ऐसे हो गया, ये आपका टेन हो गया, ठीक। इस तरह से ये बना देगा, ठीक है। और जो आर्गुमेंट पास होती है उसकी वैल्यू ही यहाँ पे ये रखेगा। अगर आपने यहाँ पे कुछ लिख दिया और यहाँ पे आर्गुमेंट नहीं पास किया तो वो समझ ही नहीं पाएगा कि भाई तूने ये लिखा क्या है, क्योंकि मेरे पास कोई इसका, इसका जो मतलब था वो तो पता ही नहीं है। जैसे मान लो आपने सिर्फ कर दिया बर्गर पिज़्ज़ा कॉफ़ी और कर दिया, उसको बोल दिया, तो उसको पता ही नहीं चलेगा भाई तुझे करना क्या है, खाना है, ले जाना है, या तो फिर तेरे पास ऑर्डर क्या आया है। मेन चीज़ वही होता है। आप इस तरह समझ लो, अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज़ कमेंट कर देना। चलो इसमें देखते हैं। मान लो हमें दो नंबर का सम चाहिए था तो हमने दो नंबर पास किया, ठीक। और मान लो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ first number, first number is equal to क्या है आपका टेन है, ठीक। सेकेंड नंबर करता हूँ यहाँ पे, सेकेंड नहीं नहीं ऐसे नहीं करता हूँ मैं, एक बार इसको आपको सही से बना दिखाता हूँ। ए इज इक्वल टू करता हूँ, रुक जाओ, जो हमने बताया था वही करता हूँ। First number, first number B is equal to second number, then C is equal to करते हैं हम लोग ए प्लस बी, बी करते हैं। अब रिटर्न कर देंगे हम लोग क्या, रिटर्न क्या करेंगे सी को, ठीक। अब इसको हम सेव करते हैं। The function is empty और कांट बी प्रेस्ड। अच्छा एक मिनट, एक काम करता हूँ, इसका ये चीज़ बंद हो गया है, code analyzer is not running दिखा रहा है, तो एक न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं इसको। एक सिंपल सा कोड लिख के दिखा रहा हूँ। इसको मैं फिर से सेव करता हूँ। This function is empty.
एक बार इसको मैं टेन करता हूँ और इसको टेन करता हूँ, देखूँ क्यों एम्प्टी दिखा रहा है ये। अनडिफाइंड नेम ए है, अनडिफाइंड नेम बी है, ये सारी चीज़ें दिखाएगा क्योंकि ये सेव हुआ ही नहीं है। मेन चीज़ तो यही है हमारा। चलिए यहाँ पे लिखते हैं सम ऑफ टू नंबर, और जो रिटर्न होगा वो हमें रिटर्न करेगा इंटीजर। यहाँ पे लिखते हैं हम लोग आर्गुमेंट में फर्स्ट नंबर, फर्स्ट नंबर ये होगा हमारा इंटीजर, सेकंड नंबर नंबर ये भी होगा हमारा इंटीजर, ठीक। और यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं सीधे return first number plus second number. ठीक है, इसको मैं सेव करता हूँ और टेस्ट फंक्शन में आते हैं। टेस्ट फंक्शन में हम लोग ये करते हैं टेन, इसको करता हूँ टेन, देन रन करता हूँ इसको। देखो ये ट्वेंटी आ गया आपका। मैंने किया क्या है, इस वाले कोड में और इस वाले कोड में क्या गलती हो रही थी, देखो यहाँ पे जो कोड एनालाइजर था वो सही से चल नहीं रहा था, ठीक है, उस समय जब मैंने इसको बनाया था। तो अब एक चीज़ तो ये समझ नहीं पा रहा भाई, तूने मुझे ए दिया है, बी दिया है, ये है क्या? ऑब्वियस सी बात है, अगर किस कोई कुछ आ, किसी को कुछ भी बोल दो, जैसे मान लो कोई आदमी चल रहा है, उसको आप बोल दिए हेलो कैसे हो आप, नहीं ये तो नॉर्मल सा हो गया। हाँ, तुमने बोल दिया जाओ कुछ सामान लेके आओ, अब ये नहीं बता रहे हो कि सामान में लाना क्या है। तो सेम वही चीज़ इसके साथ भी हो रही थी कि ये समझ नहीं पा रहा था भाई तूने ए लिखा है, बी लिखा है, सी लिखा है, मतलब क्या है इसका। तो इसको ना करके अगर हम लोग सीधे ये भी कर देते तो ये काम करता। और एक चीज़ आप देखो, नोटिस करो, हमने एक्सक्लेमेशन का मार्क लगाया है, इसका मतलब कि ये नल हो सकता है, ठीक, क्योंकि यहाँ पे तो ये हमारे पास क्वेश्चन मार्क लगा था कि नलेबल है ये, और इसको भी चेक करेगा कि भाई ठीक है नल है तो नल पास कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है तो इसलिए ओपन ए आई आपके पास तो है ही। मैं कोडिंग का पार्ट जो होगा उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो सीधे आते हैं हम लोग ओपन ए आई कोडेक्स पे, इस पे ज़्यादा ध्यान ना देते हैं, लेकिन अगर मैं कोड दिखाऊंगा आप लोग समझाऊंगा तो उसमें आप समझ जाओगे। तो यहाँ पे मैं सिंपली लिख देता हूँ जो आपको काम करना है, सम ऑफ टू नंबर।
ठीक। और एक चीज़ ध्यान रखना, जब भी इसको जनरेट करना, आप एआई का कोड जनरेट करना, तो रिटर्न वैल्यू और आर्ग्यूमेंट डिफाइन करना ना भूलना, क्योंकि उसी के हिसाब से ये नंबर जनरेट करेगा। देखो वही सेम काम इसने भी किया है, मेरा नंबर मतलब जो मैंने किया था वही चीज़ इसने भी किया है। मैं कॉपी फंक्शन कर लेता हूँ, यस करता हूँ इसको, ये देखो सिमिलर चीज़ उसने की है, ठीक। और देखो ये भी कहेगा कि भाई ये I N T है तो नल चेक लगा दे यहाँ पे, और ये भी एक बार चेक कर लेगा कि नल वैल्यू है या नहीं है। अगर नल वैल्यू आप पास कर दोगे तो जीरो प्लस टेन करोगे तो टेन आएगा, समझे। ये हो गया। आप फिर यहाँ से टेक्स्ट फंक्शन कर सकते हो, जैसे कोई भी नंबर दे दो आप तो ये उसी में टेन ऐड कर देगा। ये देखो आप, हो गया। देन आप यहाँ पे कर सकते हो सेव, इसे सेव हो गया। चेक फॉर एरर कर सकते हो, तो मैं इसको कर देता हूँ बंद। तो अब समझ लो कैसे ये काम कर रहा है। अगर अभी भी थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रही है, ये तो समझ गए ना आप लोग कि रिटर्न वैल्यू क्या होता है, आर्ग्यूमेंट क्या होता है और इसमें नलेबल का मतलब क्या होता है। देखो एक चीज़ और होती है लिस्ट में, अगर आप लिस्ट कर दोगे तो देखो यहाँ पे लिख दिया इसने लिस्ट। अब इसका मतलब ये है जो आप फंक्शन है वो लिस्ट रिटर्न कर रहा है। किसकी लिस्ट रिटर्न कर रहा है? इंटीजर की लिस्ट रिटर्न कर रहा है, ठीक। और अगर आपने इसको भी दे दिया तो ये भी देखेगा कि ठीक है भाई तू लिस्ट दे रहा है आर्ग्यूमेंट में, इंटीजर की लिस्ट पूरी दे रहा है मुझे, ठीक है। इतना समझ में आ गया आप लोगों को। चलो एक बार मैं आपको कोड समझा दूं। तो इसमें कर क्या रहा है कि हमने जब फर्स्ट नंबर की वैल्यू क्या दी थी टेन, ये हमने वैल्यू दी। इसको मैं एक बार छोटा सा कर दे रहा हूँ, बहुत बड़ा होगा कन्फ्यूज़न होगा। हाँ, इसको मैंने टेन दी, ठीक, ये टेन हो गया आपका, यहाँ पे टेन हो गया और यहाँ पे टेन हो गया। अब दोनों को सिंपली इसने ऐड कर दिया है। अगर मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से, देखो अगर मैं इसको हटा दूँ यहाँ से और नलेबल को ही मैं बंद कर दूँ, इसको मैं बंद कर दूँ, तो ये देखो ये दिखाएगा the exclamation mark will have no effect because the receiver can't be null. समझ गए, हमने नल हटाया तो इसको ये पता चल गया कि भाई देख जो तू मुझे वैल्यू पास कर रहा है वो तो नल हो ही नहीं सकती, तो मैं नल चेक क्यों करूं, ठीक। ये है इसमें, तो आप इसको हटा भी सकते हो। जैसे इसको मैंने हटा दिया, इसको हटा दिया, तब भी वही सेम काम करेगा। देखो आप, अगर मैं इसको रन करता हूँ तो सिमिलर वही चीज़ करेगा ये। ये देखो ट्वेंटी कर दिया, ठीक। इतना समझ गए आप लोग। कस्टम विजेट्स में आते हैं। मैंने ऑलरेडी कस्टम विजेट बना के रखा है एक, तो आप इसे देख लो, क्योंकि अगर मैं वहाँ पे कोड करने लगूंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसमें देखो मैंने क्या किया है कि एक सेंटर इमेज लिया है।
तो सेंटर इमेज आपको यहाँ मिल जाएगा, required this is center image, ठीक। और उसके बाद आपकी विड्थ और हाइट रिक्वायर होगी जिससे आपका विजेट बिल्ड होगा। उसके बाद डिपेंडेंसी रखिए कैरोजल का स्लाइडर बनाने का, ठीक। आपका जो कैरोजल स्लाइडर है उसका डिपेंडेंसी जो है यहाँ पे इंपोर्ट हो गई है। और टाइप में क्या है, जो देखो हमें तो ये कुछ रिटर्न करेगा नहीं, तो विजेट है एक्चुअली, तो इसमें कुछ रिटर्न होता नहीं है। और ये भी सेंटर इमेज हमारा क्या था, वो इमेज पाथ था। अगर मैं इसको यहाँ से व्यू करता हूँ, आप देखो जैसे मैंने इसको अगर 200 है ओके, अगर मैं यहाँ पे एक आइटम और देता हूँ, दो तीन आइटम दे देता हूँ यहाँ पे, तो कुछ इस तरह से ये आपको मिल जाएगा। ये देखो आप, अगर मैं इसकी हाइट और विड्थ दे दूँ क्योंकि आपने वहाँ पे दिया हुआ था। आपको ये तभी समझने समझ पाओगे अच्छे से जब तक आपको कोड प्रॉपर आ जाए, क्योंकि विजेट बनाना फ्लटर में थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है। देखो फ्लटर में डिफ़िकल्ट नहीं होता है, लेकिन आप लोग कोडिंग बैकग्राउंड से नहीं तो आप लोगों के लिए डिफ़िकल्ट हो सकता है ये। तो आप सिंपली जो कोड होते हैं, जैसे आपको मैं दिखाऊंगा एक बार, यहाँ कैरोजल व्यू दिखाऊंगा आपको, यहाँ से कैरोजल विजिट इन फ्लटर पे आओगे आप तो कैरोजल स्लाइडर का आपको यहाँ से डिपेंडेंसीज मिल जाएगी। आप एग्जाम्पल में आके देख के बना सकते हो अपने आप से यहाँ पे कि किस तरह से इसने बनाया है, तो उसको यूज़ करके बना सकते हो। बट मैं बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करूँगा FlutterFlow टीम से कि ये व्यू जो विजिट होता है, जो एक नॉर्मल विजिट्स होते हैं जैसे कैरोजल हो गया आपका, दो तीन विजिट्स और होते हैं, उन सबको ऐड कर दो तो आप लोगों को दिक्कत ना हो, ठीक। तो चलो आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं हम लोग कस्टम एक्शन में। ये देखो, अगर आपको कुछ एक्शंस बनाने हैं, कस्टम एक्शंस बनाने हैं, तो आप उसे बना सकते हो। कस्टम एक्शंस मतलब आप गूगल ऑथ करने के बाद अगर यूज़र का ऑथ आईडी लेना चाहते हो, जिससे, जिसका यूज़ करके आप किसी भी गूगल क्लाउड कंसोल का कोई भी एपीआई यूज़ करना चाहते हो, तो आप कैसे बनाओगे उसे। तो यहाँ पे देखते हैं, ये पब सेट स्पेक जो डिपेंडेंसी है, इसका मतलब होता है कुछ डिपेंडेंसीज होती हैं जो किसी ने बनाई होती हैं, उसका यूज़ उनको जो उनका कोड होता है आप उसे इंपोर्ट कर सकते हो। मान लो किसी पर्सन ने कोई डिपेंडेंसी बनाई है, कोई लाइब्रेरी बनाई है, और जहाँ पे आप एडमॉब का एड्स लगा सकते हो। तो आपको सिंपल एक काम करना है, यहाँ पे आओगे, यहाँ पे लिखो फ्लटर, आपको यहाँ पे ऐड करना है फ्लटर एडमॉब, ठीक। तो आप यहाँ पे क्लिक कर दो, पब डॉट डेव नाम से है, आपको यहाँ पे सारी डिपेंडेंसीज मिल जाएंगी। इसे फ्लटर नहीं, फ्लटर नहीं, हम लोग एडमॉब कर रहे थे तो एडमॉब क्लिक करते हैं यहाँ पे। तो देखो एडमॉब फ्लटर मिल गया, ये पॉपुलैरिटी देखो 95%, तो आप इस पर क्लिक करके आप देख सकते हो कैसे इसको इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के बाद आप लोग अगर इसको कॉपी करोगे, यहाँ से कॉपी कर लो, उसके बाद यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर दो, ठीक। इससे क्या होगा कि जो भी आपके एडमॉब फ्लटर नाम का जो भी पैकेज बना के रखा है किसी ने, वो आके यहाँ पे इंटीग्रेट हो जाएगा, ठीक। ये हो गया आपका। इसमें भी आपका रिटर्न वैल्यू है कि आपका जो एक्शन है वो क्या रिटर्न कर रहा है, स्ट्रिंग रिटर्न कर रहा है कि क्या रिटर्न कर रहा है, ये आप यहाँ से उसको चेक कर सकते हो। जैसे हमारा जो रिटर्न करेगा वो स्ट्रिंग रिटर्न करेगा। आप इसे बिल्ड कॉन्टेक्स्ट कर सकते हो। बिल्ड कॉन्टेक्स्ट का मतलब होता है फ्लटर में, जैसे कि आप कोई चीज़ पास मतलब कोई एक्शन कर रहे हो तो आप चाहते हो कि जो पूरा पेज है या तो कोई एक विजेट है वो रीबिल्ड हो, तो आप उसे बिल्ड कर सकते हो इसको। अगर एक बार आप लोग चेक करना है, चेक कर लेना कि ये बिल्ड कॉन्टेक्स्ट होता क्या है, क्योंकि ये कोडिंग का पार्ट है प्रॉपर। तो फ्लटर जब भी बताऊंगा, फिर से बोल रहा हूँ कि जब भी फ्लटर बताऊंगा तो मैं इसको बता दूंगा आप लोगों को। यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग डॉक्यूमेंट पास कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट आपका ट्रांसक्राइब डॉक्स है। ये सब ना करके हम लोग सिंपली अगर करना चाह रहे हैं कुछ तो ओपन आई ओपन करते हैं यहाँ से, देन लिखते हैं get Google auth ID from the user. ये भी आपका डिपेंड करता है कि आपका रिटर्निंग वैल्यू क्या है, आपने आर्गूमेंट क्या ऐड किया हुआ है, क्योंकि हमारे पास कोई अभी ऑथ फंक्शन नहीं है पूरे मतलब इस वाले प्रोजेक्ट में, जो हमारा ये ट्रांसलेशन सर्विस का प्रोजेक्ट था उसमें कोई ऑथ फंक्शन नहीं था, तो हमने कुछ आर्गूमेंट पास ही नहीं किया इसे। बट आप अगर यहाँ से देखो तो इसने कोड तो जनरेट कर दिया। इसे मैं यहाँ पे अगर यस करता हूँ तो ये देखो इसने कोड जनरेट कर दिया है, ठीक। तो आप इस तरह से इसको यूज़ कर सकते हो। देन यहाँ से कर देना सेव, कंपाइल कर दो, यहाँ से कर सकते हो इसे, ठीक है। ये देखो अभी ये हमारे पास सब कुछ एरर दिखाएगा। एरर इसलिए दे रहा है क्योंकि ऑथ कुछ तो है नहीं इसमें, ठीक। अभी यहाँ तक समझ लिया आप लोग। चलो अब मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में, जहाँ पे हम लोग पेज पैरामीटर अगर आपको समझना हो तो आपको उसी वीडियो में समझाता हूँ। चलो तब तक के लिए आप लोग आप लोग अपना ख्याल रखना। Have a nice day, bye bye.